हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में ये देखिए प्यारा सा जिराफ मैंने बनाया है, बहुत ही खूबसूरत, जिसको मैंने बॉर्डर के रूप में बनाया है। आप इसे किसी भी बच्चे के sweater पे, जैकेट पे, ब्लैंकेट पे कहीं भी बनाइए, बहुत ही खूबसूरत ये डिज़ाइन है। तो आइए इस डिज़ाइन को हम बनाना सीखते हैं। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें थर्टीन थर्टीन के मल्टीपल फंदे चाहिए। तो ये हर दो जिराफ के बीच में ये देखिए दो दो फंदों का ही सिर्फ गैप आएगा और बहुत ही खूबसूरती से ये डिज़ाइन बनी है। तो आइए इस डिज़ाइन को हम बनाना सीखते हैं। ये देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने सिर्फ थर्टीन फंदे ही लिए हैं, जिससे आप इन्हीं थर्टीन फंदों में मैं जो डिज़ाइन बनाऊंगी, जो जो कलर लगाऊंगी, उसे ही आप जब बार बार रिपीट करेंगे तो ये बॉर्डर की तरह हमारी ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगी। तो इसकी फर्स्ट रो में शुरू में दो फंदे हमारे रेड कलर से रहेंगे। ये एक, दो हम रेड करेंगे और अब यहाँ पे हमारा वाइट कलर आ जाएगा और वाइट कलर से ये एक, दो, तीन, चार फंदे वाइट के, एक, दो, तीन फंदे रेड, एक, दो, तीन फंदे वाइट और एक हमारा ये रेड कलर रहेगा। ये देखिए रो नंबर टू है, जिसमें रेड कलर से एक, दो फंदे रेड के, एक हमारा वाइट, एक रेड, एक वाइट, एक, दो, तीन फंदे रेड, एक वाइट, एक रेड, एक हमारा ये वाइट कलर और अब हमारा रेड कलर से एक और एक, दो। ये देखिए रो नंबर टू है। अब इन्हीं फंदों को हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। ये देखिए रो नंबर थ्री है। रो नंबर थ्री में हमारे जो फंदे रेड हैं उन्हें रेड बनाएंगे और जो फंदे हमारे वाइट हैं उन्हें वाइट करेंगे। और रो नंबर फोर में भी हमें सेम कलर करना है। तो इस तरह से रो नंबर थ्री और रो नंबर फोर मैं सेम कलर लगाते हुए बनूंगी और फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए रो नंबर थ्री और फोर मैंने बना लिया है। तो ये मेरी डिज़ाइन इस तरह से दिख रही है। अब हम रो नंबर फाइव पे हैं। रो नंबर फाइव में एक, दो फंदे रेड के, एक हमारा वाइट, एक रेड, एक, दो फंदे वाइट, एक, दो फंदे रेड के, एक वाइट, एक रेड, एक वाइट और दो फंदे हमारे रेड के। तो ये देखिए इस तरह से हमारी रो नंबर फाइव बन गई है। ये देखिए अब हम रो नंबर सिक्स पे हैं। इसमें एक, दो फंदे रेड, एक हमारा वाइट, एक हम रेड से करेंगे, एक वाइट, एक, दो फंदे रेड के, एक वाइट, एक हमारा रेड, एक, दो वाइट और दो फंदे हमारे रेड के। ये देखिए अब हम रो नंबर सेवन पे हैं। रो नंबर सेवन में एक हमारा रेड कलर, एक हम वाइट से करेंगे, एक रेड, एक रेड के बाद एक हमारा वाइट, एक रेड, एक वाइट, एक, दो फंदे रेड के, एक वाइट, एक रेड, एक वाइट और दो फंदे फिर हमारे रेड के। तो ये देखिए रो नंबर ये सेवन। अब ये देखिए हम row number eight same colour, red के ऊपर रेड और वाइट के ऊपर वाइट लगाते हुए बनाएंगे। ये देखिए रो नंबर एट तक मेरी ये डिज़ाइन बन गई। अब हम रो नंबर नाइन पे हैं, जिसमें एक हम रेड से बनाएंगे, एक हमारा वाइट, एक रेड। अब हमारा वाइट कलर से एक, दो, तीन फंदे वाइट, एक, दो रेड, एक, दो, तीन वाइट और फिर दो फंदे हमारे रेड के। और फिर हम एक वाइट से रिपीट करना शुरू करेंगे और दो वाइट तक रिपीट करते जाएंगे पूरी रो में। ये देखिए अब हम row number ten, row number ten में ये ब्लू के ऊपर दो ब्लू रहेंगे। अब हमारा वाइट कलर एक, दो, तीन फंदे वाइट, एक हमारा रेड, एक, दो, तीन, चार फंदे वाइट के, एक रेड, एक वाइट और एक हमारा फिर रेड कलर। ये देखिए रो नंबर इलेवन, जिसमें एक रेड को रेड से करेंगे, एक हमारा वाइट, एक रेड। अब हमारा वाइट कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ फंदे वाइट के और दो फंदे हमारे रेड के। ये देखिए row number twelve, row number twelve में एक, दो फंदे रेड, एक, दो वाइट, एक हमारा रेड कलर, एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे वाइट, एक रेड, एक वाइट, एक हमारा रेड कलर। ये देखिए अब हम रो नंबर थर्टीन, जिसमें एक हमारा ये रेड और वाइट कलर से एक, दो, तीन, चार फंदे वाइट, एक रेड, एक हमारा वाइट, एक रेड, एक, दो, तीन फंदे वाइट और दो हमारे रेड से। ये देखिए अब रो नंबर फोर्टीन, इसमें एक, दो फंदे रेड, एक वाइट, एक हम रेड से करेंगे, एक, दो, तीन, चार फंदे वाइट, एक हमारा रेड से, एक, दो वाइट और दो फंदे हमारे रेड। ये देखिए रो नंबर फिफ्टीन, जिसमें रेड कलर से एक, दो, तीन फंदे हमारे ये रेड से। अब हमारा वाइट कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे वाइट, एक हमारा रेड से, एक, दो वाइट और एक रेड।
ये देखिए अब हम रो नंबर सिक्सटीन, जिसमें एक हमारा ये रेड कलर, एक, दो, तीन, चार वाइट, एक हमारा रेड, एक, दो, तीन फंदे वाइट के, एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे रेड के। ये देखिए रो नंबर सेवनटीन, जिसमें रेड कलर से एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे रेड, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात फंदे वाइट और एक हमारा रेड। ये देखिए हम रो नंबर एटीन, इसमें एक हमारा रेड, अब वाइट कलर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे वाइट के। अब हमारा रेड कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए रो नंबर नाइनटीन, इसमें रेड कलर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ फंदे हमारे रेड के, एक, दो वाइट, एक हम रेड से करेंगे, एक हमारा वाइट और एक हमारा ये रेड कलर। ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी, जिसमें एक हमारा ये रेड कलर, अब हमारा वाइट कलर एक, दो, तीन फंदे वाइट, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ फंदे हमारे रेड के। ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी तक मेरी ये डिज़ाइन बन गई। अब row number twenty one, twenty two और ट्वेंटी थ्री, तीन सिलाइयाँ सेम कलर लगाएंगे। जहाँ हमारा रेड कलर है उसे रेड से बनाएंगे और जहाँ हमारा वाइट है उसे वाइट कलर से बनाएंगे। तो ये तीन सिलाइयाँ हम बनाकर आपको दिखाते हैं। ये देखिए मैंने तीन सिलाइयाँ बना ली हैं। तो ये अब हमारी डिज़ाइन ट्वेंटी थ्री रो तक बन करके तैयार हो गई है।
ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी फोर, जिसमें एक हमारा रेड कलर रहेगा। अब वाइट कलर से एक, दो फंदे वाइट, अब रेड कलर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और एक दस। ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी फोर तक मेरी ये डिज़ाइन बन गई। अब row number twenty five, twenty six और ट्वेंटी सेवन, तीन सिलाइयाँ बिल्कुल सेम कलर, रेड के ऊपर रेड और वाइट के ऊपर वाइट कलर लगाते हुए बनानी है। ये देखिए मैंने रो नंबर ट्वेंटी सेवन तक ये डिज़ाइन बना ली। तो ये देखिए जिराफ की डिज़ाइन इस तरह से कितनी खूबसूरत बन के आई है। अब ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी एट, जिसमें एक हमारा ये रेड कलर ही रहेगा। अब हमारा वाइट कलर एक, दो, तीन, चार और एक पाँच फंदे ये वाइट के हो गए। अब हमारा रेड कलर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात। ये देखिए रो नंबर ट्वेंटी नाइन, इसमें रेड कलर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और एक आठ फंदे हमारे रेड के, एक, दो फंदे वाइट, एक हमारा रेड और फिर दो फंदे हमारे वाइट के। ये देखिए row number thirty, row number thirty में एक हमारा रेड कलर रहेगा, एक, दो, तीन फंदे वाइट, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक नौ। ये देखिए रो नंबर थर्टी वन, जिसमें रेड कलर से ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ फंदे ये रेड के, एक हमारा ये वाइट, एक हम रेड से करेंगे और एक हमारा फिर वाइट कलर और एक ये हमारा रेड।
तो ये देखिए, रो नंबर थर्टी वन तक मेरी ये डिज़ाइन है, ये बन करके कंप्लीट हो गई। अब इसके बाद यहाँ से हम प्लेन ऊपर बनाएंगे और इन्हीं थर्टीन फंदों को जब मैंने बार बार रिपीट किया है तो देखिए मेरी डिज़ाइन इस तरह से दिखती है। ये देखिए, थर्टीन फंदों को ही मैंने ये रिपीट किया है, तो इस तरह से ये डिज़ाइन मेरी बॉर्डर की तरह बन करके तैयार हो गई है। तो आइए हम इस डिज़ाइन का ग्राफ देखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन का ग्राफ है। इस ग्राफ के हेल्प से भी आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। मेरा वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.